दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त मनोज कुमार मिश्रा, एक फिलोसोफर और एस्ट्रोलॉजर में आप सभी लोगों का अपने YouTube channel astro aura world में हार्दिक स्वागत करता हूं और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोग अभी मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम लोग चर्चा करेंगे Meen lagna वालों का ये नवंबर दो हज़ार चौबीस का महीना गोचर के हिसाब से किस प्रकार की ऊर्जा लेकर आ रहा है। तो अगर हमारी जन्म कुंडली में यहाँ बारह का अंक लिखा हुआ है तो ये कुंडली कहलाएगी किसकी, Meen lagna वालों की। तो अगर आप लोगों ने मेरी वो वीडियो की जानिए Meen lagna वाले लोग कैसे होते हैं अब तक नहीं देखी है तो आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो आप अवश्य देख सकते हैं। तो आज हम लोग सबसे पहले चर्चा करेंगे गोचर की, और गोचर में जो पहला परिवर्तन हो रहा है वो है शुक्र का। शुक्र आठ नवंबर को वृश्चिक राशि से निकलकर धनु राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बुध पूरे महीने वृश्चिक राशि में चलते रहेंगे, लेकिन सत्ताईस तारीख को, सत्ताईस नवंबर को बुध यहां वक्री पोजीशन में आ जाएंगे। सूर्य सत्रह तारीख को, सत्रह नवंबर को तुला राशि से निकलकर वृश्चिक राशि में आ जाएंगे। शनि की बात अभी बाद में करेंगे। अगर हम लोग बात करते हैं राहु की, पूरा महीना मीन राशि में गोचर करेंगे, केतु कन्या राशि में गोचर करेंगे और मंगल अपनी आ, मतलब अपनी नीच राशि मतलब कर्क राशि में पूरा महीना गोचर करते रहेंगे। बात करते हैं गुरुदेव बृहस्पति की। जो गुरुदेव बृहस्पति हैं हमारे, वो वृषभ राशि में गोचर करेंगे और वक्री पोजीशन में होंगे। अगर बात करते हैं इस महीने के किसी बड़े ग्रह के परिवर्तन की, तो देखिए वो है शनि का परिवर्तन। उसमें क्या है, शनि रहेंगे तो कुंभ राशि में ही, अपनी कुंभ राशि में रहेंगे, लेकिन अभी ये वक्री पोजीशन में चल रहे हैं। सोलह नवंबर को शनि यहां से मार्गी पोजीशन में आ जाएंगे। तो अब टोटल ओवरऑल पूरा महीना हम लोगों का कैसा रहेगा, तो देखिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं लग्नेश से। और लग्नेश कौन है? हमारे गुरुदेव बृहस्पति, जो इस समय वक्री पोजीशन में होते हैं, चल रहे हैं। तो देखिए किसी भी ग्रह का वक्री पोजीशन में चलना उसका चेष्टा फल को बढ़ाता है, इंक्रीज करता है। तो अगर आप लोग जो भी Meen lagna से संबंधित हैं, वो लोग अभी भी किसी तरीके की दुविधा में हैं कि हम अपने बिजनेस को ऑनलाइन कैसे लेकर जाएं, हम किसी गुरु की तलाश कैसे करें, या फिर हम आध्यात्म में कैसे आएं और अपनी क्लासेस कैसे शुरू करें, ऑनलाइन खुद को कैसे रिप्रेजेंट करें, तो ये चीज वो समय है कि जब आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन ले जा सकते हैं, खुद को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, मीडिया से जुड़ सकते हैं। ये सारे काम आपको मिलेंगे। छोटी मोटी यात्राएं अगर आपको कभी करने का मन है, जैसे कि मान लीजिए आपको कहीं घूमने की इच्छा हो रही है नवंबर के महीने में, तो ये महीना आपके लिए बहुत उपयुक्त माना जा रहा है। इसके अतिरिक्त गुरु की जो दृष्टि है वो भाग्य पे पड़ रही है, और भाग्य में इस समय कौन बैठे हुए हैं? शुक्र और बुध। जब भी शुक्र का और गुरु का आपस में कनेक्शन होता है, दृष्टि संबंध बनता है, तो इसके लिए एक लाइन बोली जाती है कि अगर व्यक्ति के पास थोड़ा सा भी आध्यात्मिक ज्ञान है तो वो इसको ऑनलाइन लेकर आए और उससे वो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाता है। तो अब हम लोग चर्चा करेंगे आपके सेकंड हाउस की। अच्छा, खुद बैठा हुआ राहु, जो लग्न में राहु बैठे हुए हैं, ये आपके अंदर एक ऐसी पावर, स्पेशल पावर पैदा करते हैं कि जैसे ही सामने वाला कुछ कहता है आप उसकी बात को तुरंत कैच कर सकते हो। मतलब सामने वाले को तुरंत चेक करना, जांचना, ये सब फर्स्ट हाउस के राहु की ताकत है कि वो कहने से पहले भी आप उसके विचार को समझ सकते हैं। तो ये एक आपके पास इस समय स्पेशल पावर चल रही है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करते हैं सेकंड हाउस की, मालिक कौन है? मंगल बैठे कहां पर है? फोर्थ हाउस में बैठे हैं। तो देखिए, जब भी इस तरीके का कोई संबंध बनता है सेकंड हाउस का फिफ्थ हाउस के साथ, और खुद मालिक कहाँ के हैं? मंगल भाग्य के मालिक हैं। तो देखिए, बहुत सारा धन तो अभी आपके पास ऐसा नहीं आ रहा कि आप उसको कहीं इन्वेस्ट करना चाहो, लेकिन हाँ, एक चीज मैं आपसे जरूर कहूंगा कि ये समय थोड़ी सी देर के लिए अभी आपके लिए बना है, एक या दो महीने के लिए। उसके बाद प्रॉपर वे में जो आपका सिस्टम चल रहा है वो आप इन्वेस्टमेंट की तरफ जाओगे, वो आगे की बात हो गई। लेकिन अभी आपकी जो इच्छाएं हैं उसको थोड़ा सा आप क्या करो, ऑनलाइन वाले काम से पूरा करने की कोशिश कीजिए। अगर हम लोग बात करते हैं आपसे थर्ड हाउस की, मैंने आपको गुरु की सारी बात बताई कि ये थर्ड हाउस का एक्सप्लेनेशन मैंने किया। अगर हम लोग बात करते हैं फोर्थ हाउस की, मालिक कौन है? बुध, और बैठे कहां पर हैं? भाग्य के स्थान पर, लेकिन मंगल की राशि में है। और बुध की दूसरी राशि कौन सी है हमारी? छठी, ये मतलब जहां छह नंबर लिखा है आपकी स्पाउस वाला घर, दोनों मालिक कहाँ बैठे हैं हमारे? वो बैठे हैं भाग्य में। तो देखिए, ये चीज मैं आपसे कहना चाहूंगा कि इस समय जो भी कार्य, फोर्थ हाउस हमारा किस चीज का है? मन का हाउस है। मतलब एक तरीके का जो भी काम आप इस समय करोगे ना, आपको इसमें भाग्य का भरपूर सहयोग मिलेगा। जो भी चीज, जो भी डिसीजन आप लेना चाहते हो अपनी लाइफ में, भरपूर डिसीजन मिलेगा। लेकिन सिर्फ आपसे मैं एक ये रिक्वेस्ट करूंगा कि चीजों को ज्यादा सोचते मत रहिए, उसके ऊपर काम करना भी शुरू कीजिए। बात करते हैं फिफ्थ हाउस की, तो बैठे हैं यहाँ मंगल, और मंगल क्या कर रहे हैं यहाँ पर? थोड़ा दंगल पोजीशन में है। कहने का मतलब क्या है कि एक तो ये नीच के मंगल है, कहने का मतलब है फिफ्थ हाउस किस चीज का है? हमारे बच्चों का हाउस है और हम हमारी इच्छाओं का हाउस है। तो शॉर्ट में अगर हम मैं आपसे एक बात करूंगा कि आप अपने बच्चों से कोई भी बात करोगे तो वो थोड़ा सा विवाद की पोजीशन में आ ही जाना है। वो कब आएगा? जब थोड़ा सा आप उनको मुंह बिगाड़ के या थोड़ा गुस्से से बातचीत करोगे तो फिर वो आपको पलट के जवाब देंगे। तो ये चीज़ है कि आपको जो जवाब देना है इस समय या उनका मार्गदर्शन करना है, थोड़ा किस ढंग से करेंगे आप? इस ढंग से करेंगे कि उनको कोई बात बुरी भी ना लगे और आपने अपना काम कर भी दिया। इस तरीके का व्यवहार आपको रखना है। बात करते हैं सिक्स हाउस की, मालिक कौन है? सूर्य, और बैठे कहां पर है? एट्थ हाउस में बैठे। देखिए, इस समय अगर कोई छोटी मोटी आपको हेल्थ की कोई प्रॉब्लम हो रही है देखिए सिक्स हाउस के मालिक का संबंध एट्थ हाउस से बन रहा है। इसका मतलब ये होता है कि अगर आपको कोई ऐसी कोई समस्या है तो डॉक्टर को दिखाइए, नहीं तो क्या होगा, फिर दिक्कत वाली बातचीत का सामना आपको करना पड़ेगा। जिन लोगों को अभी जॉब नहीं मिली है, जिन लोगों को अभी जॉब नहीं मिली है उनको अभी जॉब नहीं मिलने की संभावना है नवंबर के महीने में मीन राशि वालों, Meen lagna वालों के लिए। तो जॉब की उम्मीद थोड़ा मुझे यहाँ कम दिखाई देती है। अगर हम लोग बात करते हैं आपके सेवेंथ हाउस की, बैठे हैं केतु, और केतु जहां बैठे हैं वहां पर दृष्टि आ रही है किसकी, गुरुदेव बृहस्पति की दृष्टि केतु पर पड़ रही है। तो जो संबंध अभी हमारे हमारे स्पाउस के साथ बहुत अच्छे नहीं चल रहे हैं, तो इसमें क्या होगा, इसमें थोड़ा सुधार होने की संभावना आपको रहेगी। अगर हम लोग बात करते हैं आपके एट्थ हाउस की, बैठे कौन है, सूर्य, और मालिक कहाँ के हैं, सिक्स हाउस के। देखिए जब भी सिक्स हाउस का मालिक एट्थ हाउस में आएगा, आपको या तो एट्थ हाउस को, देखिए सूर्य इस घर को प्रकाशित कर रहे हैं, तो या तो ऑकल्ट साइंस से आप जुड़िए, मेडिटेशन से आप जुड़िए, या फिर किसी रिसर्च वगैरह में काम कीजिए, तब तो इस एट्थ हाउस का आपको फायदा मिलेगा। अन्यथा थोड़ा सा हेल्थ के दृष्टिकोण से ये हाउस ज्यादा अच्छा नहीं देखा जा रहा। अगर हम लोग बात करते हैं आपसे आपके नाइन्थ हाउस की, नाइन्थ हाउस में बैठे हैं शुक्र और बुध, तो जब भी जिन लोगों की जैसे अभी मैरिज वगैरह की बातचीत मैंने आपसे की है कि <clears throat> क्या होगा उनकी मैरिज का क्या सिस्टम है, थोड़ा सा डिले तो अवश्य होगा, लेकिन इस महीने अगर नवंबर में आपकी मैरिज होने की संभावना है तो एक चीज का आप जरूर विशेष ख्याल रखिएगा कि जैसे कहते हैं ना, सगाई और शादी एक ही जगह, मतलब एक ही सुबह के समय सगाई का प्रोग्राम हो गया और शाम के समय हमारा मैरिज वाली व्यवस्था हो गई, तो ये एक व्यवस्था आपको बना के चलनी होगी। और अगर जब शुक्र नाइन्थ हाउस में आ जाए, मतलब जब शुक्र टेंथ हाउस में आ जाएंगे तो कब आ जाएंगे, आठ तारीख के बाद आ जाएंगे। आठ तारीख के बाद इनका क्या होगा कि ये धनु राशि, मतलब ये आपके लग्नेश की ही दूसरी राशि है, और जब शुक्र यहां आएंगे और गुरुदेव बृहस्पति कहां बैठे हैं, शुक्र की राशि में बैठे हैं, तो इसे कहते हैं ना कि जो लोग बिजनेस में हैं उनको जबरदस्त मार्जिन प्राप्त होना शुरू हो जाएगा। <clears throat> अगर हम लोग बात करते हैं देखिए आपके इलेवेंथ हाउस की, इलेवेंथ हाउस का मालिक कौन है, शनि। बैठे कहां पर हैं, अभी हमारे ट्वेल्थ हाउस में बैठे। और इनके साथ क्या है कि ये जो है सोलह तारीख को, सोलह तारीख को क्या हो जाएंगे, मार्गी पोजीशन में आ जाएंगे। तो मैं ट्वेल्थ हाउस और इलेवेंथ हाउस दोनों की एक साथ चर्चा यहाँ करूंगा, क्योंकि शनि के दोनों घर हैं। दो बात आप समझ लीजिए पूरे कि शनि ने आपको एक ऐसा समय दिया कि जिसमें जो भी आपसे कोई कमी रह गई है, अगर बिजनेस में है या जॉब में है, जो भी आपसे कमी चल रही है, या तो आप उसको दूर कर लीजिए। और अगर आपके पास ऐसी कोई बात ही नहीं है, आपके दिमाग में ऐसी कोई बात नहीं आ रही कि सब मैं तो बिल्कुल ठीक चल रहा हूं, तो बिल्कुल कोई बात नहीं है।
कहने का मतलब ये सोलह तारीख के बाद शनि जब मार्गी पोजीशन में आते हैं तब जैसे उन्होंने पिछला समय आपने बिताया है, अगर गलतियों को सुधारा नहीं है तो उसके अकॉर्डिंग वर्क आपको मतलब फल मिलेगा। और अगर आप बिल्कुल अच्छी पोजीशन में आ गए, मेहनत करके फिर जगह आ गए, तो वहां से आपको लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन ट्वेल्थ हाउस में बैठे हुए शनि का एक सिस्टम आप जरूर समझ लीजिए कि आपकी हेल्प तो बहुत ज्यादा करते हैं, इसमें दो राय नहीं है, लेकिन खर्चों के दृष्टिकोण से अगर मैं देखता हूं तो वह ज्यादा करते हैं। और मतलब ये इन्वेस्टमेंट का हाउस भी अगर आप इन्वेस्टमेंट कर देते हो तो अभी आपको बहुत अच्छा लाभ होगा, लेकिन ये थोड़ा खर्चे वाला जो पीरियड है ना, कि जो आप एक लाख भी कमाते हो तो वो आप सोचते हो जी मेरे नब्बे तो खर्च हो जाते हैं, तो वो जो दस बचते हैं उसी को इन्वेस्ट करना शुरू कीजिए। मेरा आपसे एक उदाहरण के तौर पे ये बात कहनी है कि पैसा अभी अपने पास बिल्कुल ना रखिए, इन्वेस्टमेंट की तरफ जाइए, क्योंकि यहाँ बैठे हुए शनि आपके खर्चों को बढ़ाते हैं। तो ये पूरा का पूरा सिस्टम रहा कि जिन लोगों को अभी मैरिज नहीं हुई है उसमें थोड़ा सा वेट तो उनको करना है, लेकिन जिनकी जैसे अक्टूबर वगैरह में या सितंबर वगैरह में उनकी मैरिज वाला कोई सिस्टम बन गया है, तो एक चीज़ का आपको नवंबर में ख्याल रखना है कि जब भी आप इस तरीके का कोई प्रोग्राम सेट कर रहे हैं तो जैसे हम कहते हैं ना लग्न और विवाह दोनों एक ही दिन रखें, तो इस चीज़ का आप लोगों को विशेष ख्याल रखना है। तो आज के लिए इतना ही। आप लोगों ने इतना समय मेरे साथ दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.